सभी को नमस्कार दोस्तों, हम बात कर रहे हैं community health officer के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर काम आने वाले कितने register हैं और क्या क्या यहाँ पर काम किया जाता है कौन कौन से register का क्या क्या रोल है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं CHO academy चैनल के माध्यम से। तो अगर हमारे चैनल पर आप लोग नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी जानकारी जानने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है कि एक हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर कौन कौन से register हैं, वो एक community health officer के द्वारा क्या क्या कौन कौन से register काम में लिए जाते हैं और किस तरीके से काम में लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोग देख रहे हैं, ये ओपीडी register है बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से। कैंडिडेट का मैंने लिया है register, उसमें आप लोग देख सकते हैं ये ओपीडी register होता है इस प्रकार से। दूसरा register की अगर हम यहाँ पे बात करें तो ड्रग कमिडेट्स स्टॉक register, जिसमें सबसे ऊपर वाला है ओपीडी, जिसमें आप डेली ओपीडी मेंशन करते हैं। सेकंड वाला है ड्रग कमोडिटी स्टॉक register, कि आपने डेली है कितनी मेडिसिन है वो पेशेंट को दी है टोटल आप लोगों को पर डे के हिसाब से और मंथली के हिसाब से इसमें आप लोगों को जो स्टॉक register है वो बनाना होता है। उसके बाद हम बात करें, ये रेफरल आउट register पेशेंट है कि आपके सेंटर पे किस प्रकार के पेशेंट्स यहाँ पे आते हैं जिनको आप लोग है वो, चाहे वो पीएचसी हो, चाहे वो सीएचसी हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो, आप लोग रेफर कर पाते हैं। इसमें लिखा भी है एचएससी का नाम है, प्रखंड का नाम, जिला का नाम, CHO का नाम और अवधि, कहाँ से कहाँ तक का आपका रेफरल register बना हुआ है। तो इसमें जितने भी पेशेंट आप लोग रेफर करते हैं पर डे के हिसाब से इसमें मेंशन रहता है। अंदर क्या क्या किस प्रकार से कॉलम है वो भी आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। उसके बाद है दोस्तों high risk pregnancy HRP register जिसको हम बोलते हैं। तो इसमें जितने भी हाई रिस्क प्रेगनेंसी होती है इसका आप लोगों को जो इंसेंटिव फॉर्मेट होता है उसमें भी मेंशन करना होता है कि कितने आप लोगों के लिए यहाँ पे प्रेगनेंसी है वो मंथली कैलकुलेट की गई है, काउंट की गई है। तो ये आप लोगों को register बनाता बनाना होता है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें चौथा पांचवा register diagnostic test register SWC, आप लोगों के लिए ये register है, ज़्यादा कैंडिडेट कैंडिडेट है मोस्टली इसको नहीं बनाते हैं, लेकिन जो जिसका बड़ा सेंटर है जहां पर सुविधा है फ्रिज वगैरह की, लाइटिंग वगैरह की, वहां पर डायग्नोस्टिक टेस्ट ये किए जाते हैं, सैंपल कलेक्ट किए जाते हैं, रखे जाते हैं और पीएचसी को रेफर किए जाते हैं। उसके बाद है दोस्तों ट्यूबरकुलोसिस register है, ये आप लोगों को बनाना जरूरी होता है, जिसमें कितने पेशेंट आप लोगों के जो एरिया आपको दिया हुआ है या कवर करता है आपका एसडब्ल्यूसी, यानी कि जो आपका हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है उसमें कितने आंगनवाड़ी आती है और उस आंगनवाड़ी के तहत कितने टीबी के पेशेंट हैं, उन तमाम टीबी के पेशेंट का यहाँ पे मेंशन किया जाता है।
उसके बाद दोस्तों मीटिंग register है, बैठक पंजीकरण जिसको बोलते हैं। तो ये वाला register दोस्तों आप लोगों को मंथली मीटिंग करनी होती है, जिसमें बताना होता है कि आप लोगों ने मीटिंग अरेंज करी है, जिसमें एक CHO होता है, एएनएम होती है, सेंटर पर चाहे वो एक हो या दो हो, और जितनी भी आपकी आशा होती है वो इसमें मेंशन किया जाता है। और गांव के लोग कितने इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जो कि इस तरीके से यहाँ पे आप लोगों को एक पैराग्राफ दिया गया है। आप लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि community health officer है वो इस बैठक में किस प्रकार से कौन-कौन से मुद्दों पर एएनएम को, आशा को और ग्रामीण के जो लोग हैं उनको समझाता है। उसके बाद है दोस्तों ये वेलनेस register है, जिसमें हम वीएचएनडी, वीएचएनसी वगैरह मेंशन करते हैं। जो वीएचएनडी है वो आप लोगों की हम बात करें आंगनवाड़ी क्षेत्र में की जाती है और वीएचएनसी है वो सेंटर पर की जाती है बैठक, जिसमें साफ सफाई वगैरह। और वीएचएनडी का है ग्रामीण के जितने भी लोग हैं उसमें आप लोगों की आ, उनको बताया जाता है, चाहे वो हेल्थ एजुकेशन हो, पर्सनल हाइजीन हो, कॉन्ट्रासेप्टिव हो, प्रेगनेंसी के रिगार्डिंग हो, बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी है जो कि इसमें बताई जाती है। और लास्ट में ये जो जन आरोग्य समिति यहाँ पे गठित की गई है, इसका फंडिंग भी आता है जन आरोग्य समिति का हर स्टेट वाइज यहाँ पे जो जेएस जिसको हम बोलते हैं जन आरोग्य समिति, इसका भी आप लोगों को register बनाना होता है। उसके अकॉर्डिंग इसके बाद दोस्तों एक register और होता है जो आ, क्या बोलते हैं एनसीडी का होता है, जिसमें नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के जितने पेशेंट है, जैसे डायबिटीज है, टीबी का है या फिर आ, कैंसर वाला पेशेंट है, उन तमाम पेशेंट का उस आ, जो एनसीडी register होता है उसमें आप लोगों को मेंशन किया जाता है। तो टोटल या अगर यहाँ पे हम काउंट करें तो ओपीडी register एक हो गया, ड्रग register हो गया, स्टॉक register दो, रेफरल register तीन, हाई रिस्क प्रेगनेंसी चार, और उसके बाद जो डायग्नोस्टिक टेस्ट register है पांच, ट्यूबरकुलोसिस register छह, मीटिंग register सात, वेलनेस register आठ, जन आरोग्य समिति register नौ, और जो आपका आ, क्या बोलते हैं एनसीडी register है वो दस, और दो तीन register दोस्तों और होते हैं जो आप लोग बना सकते हैं, जैसे विजिट register बना सकते हैं आप लोग कि बाहर से अगर कोई भी विजिट करने के लिए आता है तो आप लोग उसमें उन कैंडिडेट का, जितने भी कैंडिडेट आते हैं उनके आप लोग साइन करवा सकते हैं कि आ, हमारे पास इस डेट को ये ये कैंडिडेट विजिट करने के लिए हमारे सेंटर पर आए थे। तो उन कैंडिडेट के लिए भी आप लोग है एक सुविधा के लिए आप हैं विजिट register अपने सेंटर पर बना सकते हैं।
और उसके बाद हम बात करें दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को एनसीडी register बता दिया है, जेएस register बता दिया है, मीटिंग वेलनेस, तो ये तमाम register कैंडिडेट पूछ रहे थे। अब इसके अगर हम यहाँ पे अंदर बात करें कि किस प्रकार से आप लोगों को मेंशन करना है, तो इसको आप लोग देख सकते हैं। ओपीडी register लिखा हुआ है, जिसमें सबसे पहले आपका ओपीडी नंबर आ जाएगा, डेट आ जाएगी, पेशेंट का नाम आ जाएगा, उम्र आ जाएगी, मेल फीमेल हो जाएगा, उसका एड्रेस हो जाएगा। ये पर्सनल डिटेल है पेशेंट की। उसके बाद है category S C S T, mobile number आ जाएगा, मोबाइल नंबर जरूरी नहीं है दोस्तों। उसके बाद जो उसका मेन सिम्टम्स है पेशेंट का, क्या लेकर आता है, आपको क्या कंप्लेन करता है, वो मेंशन करना होता है। उसके बाद है हाइट और वेट, आप लोगों को लगता है कि इसका लेना जरूरी है तो आप ले सकते हैं। ब्लड प्रेशर आप लोगों का जो थर्टी अबोव है उसका सभी का यहाँ पे मेंशन करना होता है। रेंडमली जो ब्लड शुगर लेते हैं वो यहाँ पे आप लोग एग्जाम करके चेक करके लिख सकते हैं। ब्रेस्ट कैंसर है वो आप लोग चेक करवा सकते हैं एनएम दीदी से। उसके बाद जो सर्वाइकल कैंसर है वो यहाँ पे आप लोगों को मेरे हिसाब से ट्रेनिंग नहीं होता है CHO को, तो वो यहाँ पे आप खाली छोड़ सकते हैं। ओरल कैंसर आप लोग देख सकते हैं मुंह में छाले वगैरह है कि नहीं है, तो उसको आप पीएससी रेफर कर सकते हैं। लैब टेस्ट का मैंने आप लोगों को जैसे ये register दिखाया था, डायग्नोस्टिक टेस्ट register HWC के लिए, तो इसमें अगर आप लोग कुछ कर रहे हैं तो यहाँ पे आप लोग मेंशन कर सकते हैं लैब टेस्ट के बारे में। एनी अदर कुछ है तो टिक कर सकते हैं। प्रोविजनल जो डायग्नोज है आप लोगों ने वो मेंशन करना है और उसका आप लोगों ने क्या ट्रीटमेंट दिया है एडवाइस वो यहाँ पे लिख सकते हैं। पेशेंट आपको लगता है कि रेफर वाला है तो रेफर में यस और नो कर सकते हैं। Name of the referral facility कि आप लोग कहाँ उसको रेफर कर रहे हैं, पीएचसी सीएचसी। और टेली कंसल्टेशन दोस्तों आपको बताना भूल गया, ये भी एक पार्ट है CHO का जो कि आप लोगों को डेली रूटीनली करना होता है। If tele consultation done provide tele consultation ID. अगर आप लोगों ने इस पेशेंट का, जैसे फर्स्ट नंबर पे पेशेंट है सीरियल नंबर, उसका अगर आपने टेली किया है तो उसका आप लोगों को आईडी इसमें लिखना होता है। उसके बाद हम बात करें ड्रग register की है, तो यहाँ पे हम बात करें सीरियल नंबर है, डेट है, ओपनिंग स्टॉक, आपने कब जो स्टॉक है उसका ओपनिंग कब हुआ और आपने रिसीव क्वांटिटी कितनी ली, उसका बैच नंबर क्या है, मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है और इश्यू क्वांटिटी कितनी बची है आपके पास, क्लोजिंग स्टॉक कितना रहा और name of the receiver and signature. तो ये आप लोगों को है वो स्टॉक register में मेंशन करना है। आगे हम बात करें रेफरल जो register है दोस्तों उसमें किस प्रकार से कर सकते हैं।
जैसे आपके पास कोई पेशेंट है, उसका ओपीडी क्रमांक लिखना है, मरीज का नाम डालना है, मरीज का पूरा मोबाइल नंबर, रेफरल तारीख कौन सी है, रेफरल का क्या कारण रहा, रेफर करते समय मरीज की हालत कैसी थी, रेफर करने की जो तारीख या समय है वो क्या है, और किस स्वास्थ्य संस्थान को रेफर किया गया है, मरीज के साथ जाने वाले व्यक्ति का नाम, मोबाइल नंबर और रेफर किए जाने वाली स्वास्थ्य इकाई की अग्रिम सूचना दी गई है नहीं दी गई, ये तमाम बातें आप लोगों को रीड करके और इसमें मेंशन कर देना है। तो ये आपका हो गया रेफर रजिस्टर। अब हम बात करें हाई रिस्क प्रेगनेंसी वाले रजिस्टर की, तो इसमें आप लोग देख सकते हैं इसमें फॉलोअप है, देख सकते हैं कि जटिल गर्भावस्था वाली महिलाओं के लिए जो पंजीकरण करते हैं, इसमें वार्षिक और मासिक दोनों यहाँ पे क्रम संख्या दी गई है। तारीख डालनी है आप लोगों को और यूआईडी नंबर डालना है, महिला का नाम और फोन नंबर, पति का नाम, पिता का नाम, आशा का नाम और एएनएम का नाम, और उसकी जो एलएमपी डेट है, ईडीडी डेट है, या फिर प्रथम या अधिक गर्भावस्था वाली महिला ग्रेविडा हो या फिर पारा हो, जटिल गर्भावस्था का क्या कारण है और पहचान करने की जगह और तिथि, वो यहाँ पे आप लोगों को मेंशन करनी है। इस तरीके से ये तमाम आप लोग रजिस्टर हैं वो बना सकते हैं। टीबी के लिए है, उसमें किस प्रकार का पेशेंट है, कहाँ रेफर किया, कब आप लोगों ने जांच करी है और डायग्नोस्टिक टेस्ट वगैरह है, और मीटिंग रजिस्टर है, वेलनेस रजिस्टर है, जन आरोग्य है, एनसीडी है। यहाँ पे तमाम रजिस्टर आप लोगों के लिए community health officer के रिगार्डिंग बनाने होते हैं, जो कि आप लोगों को मैंने बता दिया है, दिखा दिया है, समझा दिया है। कैंडिडेट मैसेज कर रहे थे क्योंकि न्यू कैंडिडेट होते हैं, पता नहीं होता है, तो उन तमाम कैंडिडेट के लिए नया वीडियो है। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो है वो रिकमेंडेड हो सके। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी एक और लेटेस्ट अपडेट लेकर आते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।